नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News और मैं आपके साथ ज्योति राघव। राजस्थान में विधानसभा चुनाव की तस्वीर धीरे धीरे साफ हो गई है। राजस्थान के इस चुनाव में एक ही सीट पर पार्टियों से अधिक निर्दलीय के उम्मीदवारों ने भी राजनीतिक दलों की धड़कनों को भी बढ़ा दिया है। आपको बता दें कि इस बार राजस्थान विधानसभा सीटों पर उम्मीदवारों की संख्या एक हजार आठ सौ पिचहत्तर है और इसी के चलते राजस्थान में नए चेहरे देखने को भी मिलेंगे। आपको बता दें कि इस बार कुछ नए चेहरे बदलाव की आंधी भी ला सकते हैं। सीटों से साफ जाहिर होता है कि ये आंकड़े विधानसभा चुनाव में रोमांच ला सकते हैं। साथ ही कई कई जगह तो चुनावी पेच फंसता हुआ भी नजर आ रहा है। राजनीति के विशेषज्ञों की माने तो राजस्थान के लिए विधानसभा चुनाव 2023 अब तक का सबसे कठिन चुनाव है। जयपुर की बात की जाए तो कुल 50 विधानसभा सीटें आती है और इन सीटों पर 519 प्रत्याशियों ने चुनावी शंखनाद किया है। बता दें कि बीजेपी ने 200 विधानसभा की सभी 200 सीटों पर अपने उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है, लेकिन कांग्रेस ने 199 उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है। आपको बता दें कि एक सीट पर कांग्रेस ने गठबंधन के लिए छोड़ रखा है। इस बार राजस्थान में अन्य पार्टियों ने भी अपनी दावेदारी को पेश किया है। बता दें कि आम आदमी पार्टी ने 200 सीटों पर चुनाव लड़ने की घोषणा तो की, लेकिन सिर्फ अट्ठावन सीटों पर ही अपने उम्मीदवारों को उतारा है। इसके अलावा निर्दलीय की संख्या को देखें तो अब 730 निर्दलीय राज्य भर में अपने व्यक्तिगत राजनीतिक लड़ाई लड़ने को मैदान में डटे हुए हैं। इन निर्दलीय को पार्टियां मनाने में कामयाब नहीं हो पाई है। आपको बता दें कि बसपा ने एक सौ पिचासी, आरएलपी ने 78, आरएलडी ने 1 और एएसपी ने 47, बीटीपी ने अट्ठावन प्रत्याशियों को मैदान में उतारा है। फिलहाल के लिए इतना ही। जल्द मिलते हैं और खबरों के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Janta Darbar News.